आगे बढ़ने से पहले हमारी आपसे प्रार्थना है आप टेली का अधूरा ग्यान प्राप्त करना चाहते हैं या उसके विद्वान बनना चाहते हैं यदि आप अकाउंटेंट या विद्वान बनना चाहते हैं तो हमारा आपसे निवेदन है इस वीडियो सिरीज की सभी वीडियोस को एक एक करके क्रमानुसार ही देखें वीडियोस को क्रमा नुसार देखने के दो तरीके हैं पहला है हमारी वेबसाइट द्वारा और दूसरा हमारे यूट्यूब चैनल की प्ले लिस्ट द्वारा टैली की इस वीडियो सिरीज के आज के अध्याय में हम आपको बताएंगे कि टैली में कॉंट्रा वाउचर क्या है और उसमें ट्रांजेक्शन कैसे रिकॉर्ड करते हैं इसके पहले वाली वीडियो में हमने आपको पेमिंट वाउचर क्या है और उसमें ट्रांजेक्शन रिकॉर्ड करना बताया था और उसके भी पहले receipt voucher वाली वीडियो में हमने आपको ट्रांजिक्शन को record करने के तरीके को सेरिल और विस्तरत रूप में समझाया था इसके अलावा उसमें हमने टैली के company features और configuration का भी उप्योग किया था यहां हम आपको ये भी बता दें कि यही तरीका सभी vouchers में transactions record करने के लिए भी है इसलिए हमारा आपसे निवेदन है कि transactions को अच्छे से समझने के लिए उस वीडियो को ज़रूर देखें और एक बार ध्यान रखें आपको सिर्फ वीडियो देखने से फाइदा नहीं होगा यदि आप इस वीडियो का सही लाव लेना चाहते हैं तो जैसा आपको वीडियो में समझाया गया है ठीक उसी तरह दो तीन बार प्रैक्टिस ज़रूर करें आईए अब पहले हम कॉंट्रा वाउचर को समझ लेते हैं जब कैश अकाउंट से पैटी कैश कैश अकाउंट से बैंक अकाउंट बैंक अकाउंट से कैश अकाउंट या फिर एक बैंक अकाउंट से दूसरे बैंक अकाउंट में फन ट्रांसफर किया जाता है तो उनकी ट्र पूर्ण बात ये है कि अभी हमने contra voucher में जो ट्रांसफर बताये हैं उनमें cash account और bank account दोनों ही हमारे हैं इसमें बाहर की कोई party समलित नहीं हैं यानि contra voucher में सिर्फ वे transactions आते हैं जिनमें देने वाले भी हम ही होते हैं और पाने वाले भी सरल शब्दों में हम ये कह सकते हैं कि इस वाउचर का उपयोग पैसा एक जेब से निकाल कर दूसरी जेब में रखने के लिए किया जाता है ट्रांजिक्शन पहचानने वाली वीडियो में हमने कॉंट्रा वाउचर से संबंधित कुछ ट्रांजिक्शन छांट लिये थे उन्हें यहाँ पर हम फिर से बताएंगे और उनके आधार पर कॉंट्रा वाउचर में काम करेंगे हमारा पहला ट्रांजिक्शन है दो अप्रेल को हमने 20,000 रुपए स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में नकट जमा किये पहला सवाल ये कि इस ट्रांजिक्शन में प्रभावित होने वाले दो खाते कौन से हैं ट्रांजिक्शन को ध्यान से देखें यहाँ बैंक में नकट रुपए जमा किये हैं यानि कैश गया है तो ये हुआ एक खाता अब दूसरा खाता देखते हैं कैश कहा गया है या किसे दिया है तो कैश बैंक में जमा किया गया है यानि दूसरा खाता हुआ बैंक का तूसरा सवाल ये कि ये खाते किस प्रकार के हैं तो नकदी यानि कैश का खाता रियल अकाउंट है और बैंक का खाता पर्सनल अकाउंट अब तीसरा सवाल कौन सा खाता डेविट होगा और कौन सा क्रेडित तो bank में हमने रुपए जमा किये हैं या कह सकते हैं कि bank को रुपए दिये हैं तो bank हुआ पाने वाला bank account personal account है और personal account के लिए नियम है debit the receiver पाने वाले को debit करो मतलब यहाँ पर bank account debit होगा अब हम तेखते हैं दूसरे खाते को जो cash का है यह real account है और real accounts के लिए नियम है credit what goes out यानि जो वस्तु व्यापार से जाए उसे credit करो अब यहाँ पर जो चीज गई है वो है नकदी यानि cash इसका मतलब यह हुआ कि cash account credit होगा तो चलिए tally में इस transaction को record कर लेते हैं यहाँ हमने tally में अपनी company open कर ली है अब यह हम gateway of tally पर हैं यहाँ पर transactions heading के अंतरगत accounting vouchers में जाना होगा उसके लिए keyboard पर V key को press करें right side में vertical button bar में सभी vouchers के नाम और उनके आगे उनके shortcuts दिखाई पड़ रहे हैं contra voucher के लिए F4 प्रेस करें ऐसा करते ही contra voucher creation window open हो गई है एक बात का ध्यान रखें जिस तारीख में कोई transaction होता है टैली में उसी तारीख में उसे record किया जाता है हम जो transaction record करना चाह रहे हैं वो 2 अप्रेल का है तो हम F2 की press करके यहाँ पर 2 अप्रेल तारीख डाल देंगे और enter press करेंगे enterprise करते ही हम particulars में आ गए हैं जिसमें CR दिखाई पढ़ रहा है साथ ही right side में एक list of ledger accounts दिखाई पढ़ रही है इस list में खास बात यह है कि यहाँ सिर्फ वे ही ledgers दिखाई पढ़ते हैं जो bank या cash से समबंधित होते हैं क्योंकि contra voucher में इन दोनों के बीच जो transactions होते हैं वो ही record किये जा सकते हैं credit में हम cash account सेलेक कर रहे हैं देखिए ऐसा करते ही cash account में जो balance है वो दिखाई पढ़ रहा है इसे हम अलग से भी लिख लेते हैं उसके बाद यहां हमें amount में 20,000 रुपए टाइप करना है पर अभी हम आपको कुछ समझाना चाहते हैं इसलिए 20,000 के इस्थान पर एक लाख 20,000 टाइप करके enterprise कर रहे हैं देखिए ऐसा करते ही नीचे negative cash की warning आ रही है और जितना cash कम है उसका amount भी लिखा हुआ आ रहा है ध्यान दें हमारे पास जो cash account का balance है और transaction में हम जो amount record करने जा रहे थे ये उन दोनों का difference है कहने का ताथ पर ये है कि यदि आप ये transaction record करना चाहते हैं तो आपकी books में इतनी cash और होना चाहिए यदि आप इसे अंदेखा करके आगे बढ़ने के लिए enterprise करते हैं तो फिर से ये balance जितना कम होगा वो cash के नीचे लाल रंग में लिखा दिखाई पड़ेगा यदि आप इस तरह की warning के बाद भी transaction record करना चाहते हैं तो कर सकते हैं transaction record करने की process वैसी ही रहेगी जैसी हम आपको आगे बताने वाले हैं हमें एक लाख बीस हजार के इस्थान पर बीस हजार ही चाहिए उसके लिए backspace की press करेंगे यहां amount change कर देंगे अब enter press करेंगे यह देखिए करसर DR पर आ गया है आगे बढ़ने के लिए enter press करें यहां पर हमें bank account यानि state bank of India को debit करना है तो वो select कर लें enter press करें यह देखिए ऐसा करते ही जो राशी credit में लिखी थी वही राशी debit में भी आ गई है enter press करें यह bank allocations window आ गई है यहां हमें कोई change नहीं करना है enter press करेंगे ऐसा करते ही cash denominations window आएगी जिस तरह के notes आप bank में जमा कर रहे हैं यदि आप उसका record रखना चाहते हैं तो details भरते हुए आगे बढ़ें और यदि record नहीं रखना चाहते हैं तो enter press करके आगे बढ़ जाएं हम वापस Contra Voucher creation window पर आ गए हैं यहां पर narration type कर देंगे being bank account opened in SBI with rupees 20,000 cash अब इस voucher को accept कर लेंगे अब देखते हैं दूसरा transaction 31 मही को हमने state bank of India से check द्वारा 5000 रुपए नकद निकाले पहला सवाल यह कि इस transaction में प्रभावित होने वाले दूखाते कौन से हैं transaction को ध्यान से देखें यहां पर check के माध्यम से bank से रुपए निकाले गए हैं तो bank हुआ पहला खाता अब दूसरा खाता देखते हैं bank से नकदी निकाली गई इसलिए दूसरा खाता हुआ cash का अब आता है दूसरा सवाल कि खाते किस प्रकार की हैं bank का खाता personal account है और नकदी यानि cash का खाता real account है चलिए इसको chart of accounts में देखकर confirm कर लेते हैं यह देखिए bank का account personal account है नकदी का खाता देख लेते हैं यह देखिए नकदी का खाता real account है यहां हमने दोनों खातों को confirm कर लिया है अब आता है तीसरा सवाल कि कौन सा खाता debit होगा और कौन सा credit bank account personal account है और personal accounts के लिए नियम है credit the giver यानि देने वाले को credit करो अब यहां हमने bank से रुपए निकाले यानि bank ने हमें रुपए दिये हैं तो देने वाला हुआ bank इसका मतलब bank account credit होगा अब देखते हैं दूसरा खाता जो cash का है cash account real account के अंतरगत आता है और real accounts के लिए नियम है debit what comes in यानि जो वस्तु व्यापार में आए उसे debit करो यहां पर हमारे पास cash आया है इसका मतलब यह हुआ कि cash account debit होगा आये अब chart of account से भी इसे confirm कर लेते हैं उसके लिए पहले हमें ये देखना होगा कि इस transaction का दोनों खातों पर क्या प्रभाव पढ़ रहा है हमने bank से रुपया निकाला मतलब bank का balance कम होगा और हमारे पास cash आया है मतलब cash account का balance बढ़ेगा अब हम chart of accounts के हिसाब से देखें तो यहां देखिए bank account assets में आता है और उसके लिए नियम है यदि balance decrease हो तो उसे credit करो अब cash account देख लेते हैं ये भी assets में आता है पर इसका balance increase हो रहा है और assets में increase के लिए नियम है उस खाते को debit करो तो ये confirm हो गया कि हमने golden rules of accounting की साहता से जो निनने लिया था वो सही है चलिए अब tally में इस transaction को record कर लेते हैं अभी हमारे सामने contra voucher खुला हुआ है सबसे पहले यहाँ F2 प्रेस करके वो तारिक डालें जिस तारिक में transaction हुआ है एंटर प्रेस करें यहाँ credit में हमें State Bank of India को select करना है यहाँ पर amount type कर दें अब एंटर प्रेस करें एंटर प्रेस करते ही bank allocations window आएगी उसमें instrument number और date डाल कर एंटर प्रेस करें हम वापस Contra Voucher creation window पर आ गए है यहाँ DR दिखाई पढ़ रहा है आगे बढ़ने के लिए एंटर प्रेस करें यहाँ debit में हमें cash account को select करना होगा एंटर प्रेस करें ऐसा करते ही जो राशी credit में लिखी थी वही राशी debit में आ गई है फिर से एंटर प्रेस करें अब यहाँ transaction का संक्षिप्त विवरन यानि narration टाइप कर दें हमने टाइप किया being rupees 5000 cash withdrawn from SBI अब एंटर प्रेस करते हुए इस voucher को accept कर लें आइए शॉर्ट में एक और transaction record करके देख लेते हैं 1 जून 2020 को हमने State Bank of India के check number 123322 dated 1 जून 2020 से 5000 रुपए Bank of महराश्र में transfer किये यहाँ आप देख सकते हैं इस transaction में प्रभावित होने वाले दो खाते हैं State Bank of India और Bank of महराश्र यह दोनों ही खाते bank के हैं जो की personal account है golden rules of accounting के अनुसार State Bank of India का खाता credit होगा और Bank of महराश्र का खाता debit होगा आए इस transaction को record कर लेते हैं F2 की press करके तारीख एक जून कर देंगे Credit में State Bank of India सेलेक करें Amount डाले Bank Allocations में Space Bar प्रेस करके Transaction Type सेलेक करें Instrument Number में चेक नंबर डालें Instrument Date में voucher की तारीख ही आ रही है और यही तारीख हमारे चेक की भी है आगे बढ़ें debit में Bank of महराश्र सेलेक करें Enterprise करके आगे बढ़ें यहाँ फिर से Bank Allocations window आएगी जिसमें हमने जो पहले details दी थी वो by default आ रही है Enterprise करते हुए आगे बढ़ें यहाँ पर हमें उस bank का नाम टाइप करना होगा जिस bank का यह चेक है नाम टाइप करना हम आपको पहले ही बता चुके है नीचे narration टाइप करें और अब इस voucher को accept कर लें अब तक हमने क्रमशह, receipt voucher, payment voucher और contra voucher के बारे में समझा और इन सभी vouchers में एक महतुपुन बात यह है कि इन सभी vouchers का संबंध cash और bank से होता है इसके बाद वाली वीडियोज में हम stock groups, units of measure और stock items के बारे में बताएंगे और यह भी बताएंगे कि sales voucher और purchase voucher में transactions record करने के पहले इन्हें समझना क्यों ज़रूरी है आपकी सुविधा के लिए हमने नीचे description में एक PDF दिया है हर वीडियो में हम कुछ नई बातें detail में समझाते हैं और बाद में short में उनको use करते हैं अगर आप चाहते हैं कि कोई भी useful चीज छूट न जाए तो आपसे निवेदन है कि सभी वीडियो को क्रमा नुसार ही देखें झाल